आप सभी का स्वागत है Rajdhani Family के इस you tube चैनल पर। आज हम आप लोगों को इंग्लिश का टॉपिक लेकर आए हैं, जो आज से हम बेसिक इंग्लिश आप लोग को काफ़ी छोटे छोटे वीडियो में प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे कि आप लोग को इंग्लिश सीखने में काफ़ी हेल्पफुल होगा और आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। इससे आपको कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं हो। आप किसी भी क्लास में हो, चाहे आप कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, है ना, अलेवेंथ में हो, या फिर आप कोई भी सेवन एट नाइन टेन किसी भी क्लास में आप हैं, तो भी आपके लिए यह वीडियो काफ़ी यूजफुल होगा। तो आज हम बिल्कुल बेसिक से लेकर चलेंगे और एकदम छोटे छोटे वर्ड को हम समझाएंगे आप लोग को, और ये वीडियो काफ़ी छोटे छोटे पार्ट में हम अपलोड करेंगे, है ना। प्रतिदिन आप लोग को पंद्रह से दस, पंद्रह से बीस मिनट का वीडियो रहेगा। इसको आप लोग रोज़ देखिएगा समय निकाल कर, और इससे आप लोगों को कुछ सीखने को मिलेगा। जहाँ कहीं भी दिक्कत हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम उस कमेंट को ज़रूर पढ़ेंगे और आपका अगले वीडियो में हम जवाब देने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं, इंग्लिश। ठीक है, देखिए इंग्लिश क्या है, सबसे पहले ये समझिए इंग्लिश। ठीक है, इंग्लिश देखिए, इंग्लिश एक भाषा है। इंग्लिश क्या है? एक भाषा है। इंग्लिश एक भाषा है और ये एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है, जिसको कहते हैं international language. English is an international language which opens the door of success in our life. कहने का मतलब है इंग्लिश जो है एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है जो हमारे सफलता के दरवाजे को खोलता है। ठीक है, हमारे सफलता के दरवाजे को खोलता है। इंग्लिश एक वैसी भाषा है, कह सकते हैं English is an international language which opens the door of a success life. ठीक है, यानी कि हमारे सफलतापूर्वक ज़िंदगी में काफ़ी यह अनुभव रखता है, काफ़ी मायने रखता है। साथ ही साथ डायरेक्ट अगर हम कह सकते हैं इंग्लिश इज़ अ लैंग्वेज है, तो ये लैंग्वेज एक प्रकार का इंग्लिश एक भाषा है, जैसे हिंदी भाषा है तो इंग्लिश एक भाषा है। साथ ही साथ English is a subject, English एक विषय भी है और हम लोग उस विषय के रूप में इंग्लिश को हम लोग पढ़ते हैं। तो आज हम लोग जानेंगे, सबसे पहले हम लोग जान, बताइए सबसे पहले आप लोग, अगर हम ए बी सी डी को लिखते हैं, ठीक है, ए बी सी डी से लिखते हैं, देखिए ये ए बी सी डी अब है क्या, सबसे पहले आप लोग कॉपी नोटबुक में लिखते जाइएगा ताकि आपको क्या लगेगा, समझ में आएगा कि हम पढ़ रहे हैं, नहीं तो लगेगा कि हम सिर्फ देख रहे हैं वीडियो को, मनोरंजन कर रहे हैं। नहीं, हम ऐसा हमारा उद्देश्य नहीं, हमारा उद्देश्य है कि जो बच्चे ट्यूशन नहीं पढ़ रहे हैं या फिर जिन्हें समय नहीं या फिर कहीं और पढ़ रहे हैं, तो भी वह हमसे शिक्षा ले सकते हैं, घर बैठे वो आराम से कहीं भी पढ़ सकते हैं। तो इससे पहला नंबर आप देखिए, सबसे पहले हमको ये बताइए कि इसका नाम क्या है, लेटर है या अल्फ़ाबेट है। ठीक है, बाद में बताइएगा कि नहीं नहीं हम तो जानते थे ये बात, ये लेटर है या अल्फ़ाबेट, आप पहले सबसे पहले हमको ये बताइए, एक छोटी सी जानकारी, इसको बच्चा बच्चा जानता है। तो आप सबसे पहले बताइए, अगर हम बोलेंगे लेटर है तो आप कहिएगा पहले जानते थे, अगर कहेंगे अल्फ़ाबेट है, लेकिन इसीलिए आप बदलिएगा नहीं, अपना आंसर खुद दिमाग में रख लीजिए, कॉपी में लिख लीजिए कि नहीं नहीं इसको क्या कहते हैं। आपके पास दो ऑप्शन है, लेटर और अल्फ़ाबेट। ठीक है, और एक और ऑप्शन देते हैं आपको अल्फ़ाबेट्स। ठीक है, अल्फ़ाबेट्स, ठीक है, अल्फाबेट्स। तो अल्फाबेट्स, लेटर और अल्फाबेट, तीन ऑप्शन है आपके पास, आप बता सकते हैं कि ए बी सी डी क्या है। ठीक है, अब बताइए, देखिए सबसे पहले अगर आपके दिमाग में आया है कि ए बी सी डी क्या है, तो ये ए बी सी डी एक पूरा समूह का निर्माण करा रहा है। हम ये नहीं पूछे ए क्या है या बी क्या है, अगर हम पर्सनली पूछेंगे ए क्या है बी क्या है, तब ये होगा लेटर। लेकिन जब ये ग्रुप में रहेगा ए बी सी डी से लेके पूरा जेड तक, तब ये बनेगा क्या, अल्फ़ाबेट। यहाँ पर भी ध्यान देना, अल्फ़ाबेट्स नहीं होगा, अल्फ़ाबेट होगा। अल्फ़ाबेट का मतलब क्या होता है, अल्फ़ाबेट का मतलब होता है वर्णमाला। और ये नहीं कि अल्फ़ाबेट्स यस लगा देंगे तो हो जाएगा वर्णमालाएं, नहीं, ऐसा भी नहीं होगा। इसका मतलब वर्णमालाएं नहीं होगा। लेकिन लेटर का मतलब क्या होता है, अक्षर। लेटर को हम लोग दो भागों में बांट देते हैं, है ना, एक को हम लोग कैपिटल लेटर और एक को हम लोग स्मॉल लेटर। तो कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर इसमें बांटते हैं, तो ये दिखावट देखिए कैपिटल लेटर और ये क्या हो गया स्मॉल लेटर। इसी में हम लोग देखिए ए ई आई ओ यू, इसको हम लोग अलग अलग रूप में बांटते हैं, जैसे वॉवेल हो गया, सेमी वॉवेल हो गया, कॉन्सोनेंट हो गया। तो इस तरह से हम लोग लेटर को भी बांटते हैं। लेटर को भी जब हम वर्णमाला में बांटे, उसके बाद हम वर्णमाला बहुत सारे लेटर को मिलाकर क्या बना, बहुत सा लेटर को मिलाकर क्या बन गया आपको, बन गया अल्फ़ाबेट। क्या बन गया, अल्फ़ाबेट। ये एक समूह का निर्माण कराया। किसका निर्माण कराया, समूह का। तो उसी प्रकार से बहुत सा लेटर को जब हम अरेंज करेंगे, लेटर अरेंज होना चाहिए, डिसऑरेंज में रहेगा तो वह नहीं होगा, तो वह बनेगा वर्ड। क्या बनेगा, वर्ड। वर्ड का मतलब क्या होता है, शब्द, यानी कि अक्षरों का एक वैसा समूह जिसका एक सार्थक कर्म निकले। सार्थक कर्म समझ सकते हैं, जिसका कोई मीनिंगफुल लिखे। जैसे हम लिखे मान लीजिए पी ई एन, तो पी ई एन पेन, तो एक सार्थक कर्म में है। पी ई एन पेन मतलब कलम। तो सार्थक कर्म, कर्म में जब है इसका कोई अर्थ निकल रहा है, तब यहाँ से आप कह सकते हैं कि ये पेन का मतलब कलम हुआ, तो ये एक वर्ड हुआ। लेकिन अगर हम इसी को लिख देंगे एन पी एन कुछ भी लिख दिए, इसका मतलब ई पी एन कोई मतलब नहीं हुआ। तो जब ये मतलब नहीं हुआ इसका, तो इसका मतलब वर्ड नहीं हुआ। यही आपको सबसे पहली बात समझनी थी कि जब तक हम लेटर में कोई अर्थपूर्ण शब्द नहीं निकालेंगे, अर्थ वाला बात, बात नहीं निकलेगा, तब तक वह शब्द नहीं कहलाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप समझ गए कि ए बी सी डी ये जो समूह में रहेगा तो उसको अल्फ़ाबेट कहेंगे, अगर सिंगल रहेगा तो उसको क्या कहेंगे, लेटर कहेंगे, है ना। उसके बाद जो है ए बी सी डी में क्या होता है, आपको अल्फ़ाबेट में बहुत सारे वॉवेल होते हैं। वॉवेल कितने होते हैं, पांच होते हैं। उसके बाद कॉन्सोनेंट होते हैं, दो को सेमी वॉवेल भी कहा जाता है। तो इस तरह से आपको समझना है।
कि सेमी वॉवेल, वॉवेल और उसके बाद कॉन्सोनेंट। तो ये सब जानकारी आपको मिली। साथ ही साथ आप समझ गए इंग्लिश क्या है, है ना। उसके साथ साथ जानकारी आपको मिला कि लेटर को जब अरेंज करेंगे तो उसे क्या कहेंगे, वर्ड कहेंगे। क्या कहेंगे, वर्ड। अब देखिए वर्ड, बहुत सा वर्ड को जब अरेंज करेंगे तो उसको कहेंगे सेंटेंस। क्या कहेंगे, सेंटेंस कहेंगे। ठीक है, बढ़िया से समझिए। बहुत सा जब वर्ड को हम अरेंज करेंगे, लेकिन अरेंज होना चाहिए, अगर अरेंज वे में नहीं रहेगा तो वह सेंटेंस भी नहीं कहलाएगा। ये भी बात को आपको ध्यान में रखना होगा। आपको लेटर, लेटर से अरेंज होगा, वर्ड, वर्ड अरेंज करेंगे तो सेंटेंस, यानी सबसे छोटा लेटर, लेटर से बड़ा वर्ड, वर्ड से बड़ा सेंटेंस। तो इस तरह से आप एक वाक्य बनाने के लिए बहुत सारे वाक्य को, बातों को ध्यान में रखना होगा कि एक अरेंज वे में होना चाहिए। तो आप कह सकते हैं सेंटेंस की परिभाषा कह, कह सकते हैं a group of word which makes a complete sense is called sentence. यानी कि शब्दों का एक वैसा समूह जिसका पूरा पूरा अर्थ निकल जाए उसे शब्द वाक्य कहते हैं। फिर से सुन लीजिए, a group of word which makes a complete sense is called sentence. ठीक है, और ये हो गया आपको लेटर का अरेंज, अरेंज वर्ड। ठीक है, अरेंज वर्ड में हो गया आपको, अरेंज रहेगा लेटर में तो वर्ड बनेगा, अरेंज रहेगा वर्ड में तो सेंटेंस बनेगा। यहाँ तक आप लोग को अगर समझ में आई होगी तो बढ़िया से इसको पहले नोट कर लीजिए और इसको लिखने का प्रयास कीजिएगा कि क्या-क्या हम बताए थे। इसको लिखिएगा कि लेटर क्या है, वर्ड क्या है, लेटर कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, अल्फ़ाबेट में क्या-क्या आते हैं, वॉवेल, कॉन्सोनेंट, सेमी वॉवेल, ये भी लिखना होगा। साथ ही साथ उसके बाद वर्ड, वर्ड को हम अरेंज करेंगे तो सेंटेंस बनेगा। अब आगे हम लोग देखेंगे सेंटेंस में, आगे देखेंगे हम लोग सेंटेंस में, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए सेंटेंस में, आप लोग कॉपी में नोट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए सेंटेंस समझिएगा, सेंटेंस का मतलब होता है वाक्य, ठीक है। सबसे पहले हम कोई भी सेंटेंस को दो भाग में हम बांट सकते हैं। कोई भी सेंटेंस को कितने भागों में बांट सकते हैं, दो भागों में, ठीक है। कॉपी में नोट करते चलिए, बढ़िया रहेगा, पढ़ने में अच्छा लगेगा, नहीं तो लगेगा सिर्फ हम देख रहे हैं वीडियो को। और साथ ही साथ अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, है ना। इससे क्या होगा कि हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा, साथ ही साथ हम और एनर्जी के साथ हम बढ़िया से पढ़ा पाएंगे, ठीक है। क्योंकि आपको ना तो शेयर करने में कोई पैसा लगेगा, ना तो लाइक करने में कोई पैसा लगेगा, यानी कि बिल्कुल फ्री में आप लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं, इसलिए इसमें कंजूसी मत कीजिएगा, है ना। चलिए, तो सेंटेंस को कितने भागों में बांट सकते हैं, दो भागों में। पहला को कहते हैं सब्जेक्ट, क्या कहते हैं, सब्जेक्ट, ठीक है। दूसरा को कहते हैं प्रीडिकेट, क्या कहते हैं, प्रीडिकेट।
प्रीडिकेट, है ना। पहला को सब्जेक्ट, दूसरा को प्रीडिकेट। अब ये सब्जेक्ट क्या है और ये प्रीडिकेट क्या है, समझने वाली बात यहाँ पर ये आई, ठीक है। हम कोई एक सेंटेंस लिखते हैं, जैसे एक फेमस सेंटेंस बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, Ram eats a mango, Ram eats a mango, Ram eats a mango. अब देखिए राम ईट्स ए मैंगो, सबसे पहले समझिएगा Ram eats a mango, Ram आम खाता है ना, राम आम खाता है। ये बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि हमेशा राम आम खाता है। अब इसमें समझना है कि कौन क्या है, ठीक है, कौन क्या है। अब देखिए जो राम है, ये राम क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। राम क्या हो गया, सब्जेक्ट। राम के अलावा जो भी वर्ड बचा हुआ है उसको हम क्या कहेंगे, प्रीडिकेट कहेंगे। क्या कहेंगे, प्रीडिकेट। राम क्या हो गया, सब्जेक्ट, बाकी जो बचा प्रीडिकेट। यानी जो सब्जेक्ट के बाद जो बाकी शेष बचता है उसे क्या कहेंगे, प्रीडिकेट। तो सेंटेंस का दो भाग, subject predicate, subject predicate, subject predicate. तो इस तरह से आपको याद रह जाएगा कि सब्जेक्ट हो गया, प्रीडिकेट हो गया। अब बात आई कि सब्जेक्ट किसको कहते हैं, ठीक है। चलिए समझिए सब्जेक्ट क्या है। सब्जेक्ट देखिए, सब्जेक्ट जो होता है या तो कोई लिविंग थिंग हो सकता है या तो कोई नॉन लिविंग थिंग भी हो सकता है, ठीक है। यानी कोई सजीव भी हो सकता है या निर्जीव भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि कहाँ ये सब्जेक्ट जो होगा सिर्फ सजीव होगा, ऐसी बात नहीं है। तो आपको ध्यान में रखना है कि सब्जेक्ट जो होगा वह हो सकता है लिविंग थिंग और एक हो सकता है नॉन लिविंग थिंग, ठीक है, नॉन लिविंग थिंग। अब ये नॉन लिविंग थिंग क्या है और लिविंग थिंग क्या है, तो सज सजीव भी हो सकता है और निर्जीव भी हो सकता है। जैसे राम आम खाता है, है ना। जैसे हम लिख सकते हैं द बुक इज न्यू, एक वाक्य लिख दिए द बुक इज न्यू, तो यहाँ पर किताब नया है, तो ये किताब क्या है, नॉन लिविंग थिंग है। तो नॉन लिविंग थिंग रहेगा तो भी सब्जेक्ट बन जाएगा, लिविंग थिंग रहेगा तो भी सब्जेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ समझने वाली बात है कि सब्जेक्ट जो है लिविंग थिंग भी हो सकता है और नॉन लिविंग थिंग भी हो सकता है। अब बात आई, थोड़ा सा और समझिए। अब समझने वाले, जिसमें वाक, जिसकी चर्चा वाक्य में हो, जिसकी चर्चा वाक्य में हो उसे कहेंगे सब्जेक्ट, ठीक है। जिसकी चर्चा, जैसे हम यहाँ कह सकते हैं राम आम खाता है, तो राम आम खाता है, तो आम कौन खाता है, राम। तो राम की चर्चा हो रही तो राम क्या हो गया, सब्जेक्ट। बाकी जो बचा प्रीडिकेट। आगे हम पढ़ाएंगे वर्ब ऑब्जेक्ट, लेकिन सबसे पहले समझना है कि वाक्य में जिसकी चर्चा हो उसे क्या कहेंगे, सब्जेक्ट कहेंगे। क्या कहेंगे, सब्जेक्ट कहेंगे। बाकी को हम लोग प्रीडिकेट कहेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे कुछ और वाक्य को देखते हैं हम लोग।
देखिए ध्यान से समझिए, अभी हम बताए थे सेंटेंस। सेंटेंस के लिए, कोई भी सेंटेंस के लिए सब्जेक्ट और प्रीडिकेट जरूरी है। अब बताए थे अभी सबसे पहले सब्जेक्ट के बारे में कि वाक्य में जिसकी चर्चा हो उसे कहते हैं हम लोग सब्जेक्ट। प्रीडिकेट बताएं तो प्रीडिकेट बताएं तो प्रीडिकेट के अंतर्गत वर्ब हो सकता है, ऑब्जेक्ट हो सकता है और कंप्लीमेंट हो सकता है। ठीक है, सब्जेक्ट तो आ जाएगा, सब्जेक्ट अलग। प्रीडिकेट के अंतर्गत तीन, वर्ब, ऑब्जेक्ट, कंप्लीमेंट। ऑब्जेक्ट हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, कंप्लीमेंट वाक्य में हो सकता है, वाक्य में नहीं भी हो सकता है। तो इसमें समझना होगा कि सब्जेक्ट के अंतर्गत आ गया, ये किसके अंतर्गत आ गया, प्रीडिकेट के अंतर्गत। तो प्रीडिकेट के अंतर्गत कौन कौन आ गया, प्रीडिकेट के अंतर्गत आपको आ गया वर्ब, ऑब्जेक्ट और कंप्लीमेंट। ठीक है, चलिए आगे समझिए। वर्ब के बारे में हम लोग थोड़ा सा और जानते हैं, बस थोड़ा देर और पढ़ लीजिए, है ना। वर्ब, वर्ब बाकी विस्तार से हम जब चैप्टर स्टार्ट करेंगे वर्ब को तब आपको बेहतर रूप से हम समझाएंगे, लेकिन थोड़ा सा अभी इसका टेलर दिखा देते हैं वर्ब का, है ना। देखिए टेलर, वर्ब का टेलर। वर्ब को हम लोग क्रिया कहते हैं। वर्ब को हम लोग क्या कहते हैं, क्रिया। ठीक है, तो क्रिया क्या है, वर्ब क्या है, है ना। तो किसी काम को होना या हो जाना, जैसे हम कलम को गिराते नहीं है, गिर जाता है, बोलते हैं ना मैं देर करता नहीं देर हो जाती है। तो यही समझना है, वर्ब मतलब क्या हो गया, क्रिया। तो काम को खुद या तो कीजिएगा या तो खुद हो जाएगा। जैसे चोट लगना, हम लोग नहीं लगाने जाते हैं लेकिन गलती से जाते जाते कहीं टकरा जाते हैं, लग जाता है। मैं प्यार करता नहीं प्यार हो जाता है, तो प्यार करते नहीं, धीरे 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 प्यार हो जाता है। तो यह भी आपको समझना है कि वर्ब का मतलब क्या हो गया, क्रिया। तो वर्ब देखिए इसका पांच रूप होते हैं। कितने रूप होते हैं, पांच रूप। पहला हो गया V one, V two, V three, V four और वी फाइव। ठीक है, तो वर्ब के कितने फॉर्म हो गए हैं, एक दो तीन चार पाँच। V one, V two, V three, V four, V five. V one, V two, V three, इसको आपको तीन गो को याद करना पड़ेगा। जैसे एक एग्जाम्पल के रूप में लेते हैं it, eight, eaten. ठीक है, इसका याद नहीं करना पड़ेगा वी फोर को, सिर्फ I N G लगा दीजिएगा तो वी फोर हो जाएगा। वी फाइव भी बिल्कुल आसान है, वी फाइव भी बिल्कुल आसान है। अगर वर्ब के अंत में यस या ई एस, यस या ई एस लगा देते हैं तो वह वी फाइव हो जाता है। क्या हो जाता है, वी फाइव। तो it, at, eaten, eating, its. अब यह है क्या सर, बिल्कुल समझ लीजिए। देखिए we one और वी फाइव ये दोनों प्रेजेंट में रहेगा, बढ़िया से सुनिए। We one और वी फाइव ये दोनों प्रेजेंट में रहेगा, ठीक है। नोट करते चलिए, बेहतर होगा, ठीक है, बढ़िया रहेगा। We one present में, वी फाइव प्रेजेंट में, देखिए नहीं लिखिए, प्रेजेंट में वी वन, प्रेजेंट में वी फाइव। अब सर दो दो क्यों प्रेजेंट में? तो एक है प्लुरल और एक है सिंगुलर। अब ये भी थोड़ा सा हम समझाते हैं ये सिंगुलर और प्लुरल का मामला क्या है, ठीक है। सिंगुलर और प्लुरल का मामला क्या है थोड़ा सा समझ लीजिए, नोट कर लीजिए नीचे। कंटिन्यू क्लास कीजिए, काफ़ी मज़ा आएगा, छोड़ छोड़ के पढ़िएगा नहीं समझ में आएगा, इसीलिए एवरीडे उपस्थित होइए, है ना। काफ़ी छोटे छोटे वीडियो के साथ आपको मिलता रहेगा। चलिए सबसे पहले अब हम एक तरफ देखिए नाउन ले लिए, क्या ले लिए? नाउन। ये नाउन क्या है सर? नाउन तो नहीं पढ़े, बिल्कुल आपको नाउन भी पढ़ाया जाएगा। फिलहाल जो बेसिक है उसको समझ लीजिए। हम अभी बेसिक जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं, बिल्कुल बेसिक, एकदम शुरू से, जिसको कहता है इंग्लिश हमको डर लगता है, तो डरना नहीं है इंग्लिश से, है ना। इंग्लिश से डरने का नहीं, ठीक है। अगर इंग्लिश से डर लगता है तो डरने का नहीं, मेरा क्लास कीजिए, बिल्कुल आपको इंग्लिश से डर नहीं लगेगा। जैसे पानी से जिसको डर लगता है उसको कहते हैं हाइड्रोफोबिया रोग, तो उसको डर को दूर करना है तो उसी प्रकार से अगर इंग्लिश से आपको डर लगता है तो प्रतिदिन हमारा क्लास लीजिए, मात्र 20 से 25 मिनट आप एवरीडे अपना समय निकालिए। आप कुछ दिनों में आप देखिए कि आपका इंग्लिश बिल्कुल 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 हाई लेवल पर पहुंच जाएगा, ठीक है। चलिए नाउन में देखिए सिंगुलर और प्लुरल दो पार्ट में बांटें। वर्ब में भी उसी प्रकार से सिंगुलर और एक प्लुरल, ठीक है। ये सिंग नहीं है, सिंगुलर है, प्लुरल। तो एक हो गया सिंगुलर और एक हो गया प्लुरल। वर्ब में भी एक हो गया सिंगुलर, एक हो गया प्लुरल। अब डिफरेंस क्या है जो समझिए। अगर हम नाउन को पहले फॉर्म में लिखते हैं, जैसे लिखे पेन, तब क्या होगा? सिंगुलर। क्या होगा? सिंगुलर। अरे देख क्या रहा है, लिखो पेन। लेकिन जब पेन में लगाएंगे यस तब हो जाएगा पेन्स, तब क्या होगा? प्लुरल। क्या होगा? प्लुरल। बिल्कुल आसान सा बात है, लेकिन समझ, जैसे लिखे हम बुक, बुक मतलब किताब, तो यहाँ पर लिखे बुक्स, तो ये हो गया क्या? प्लुरल। लेकिन दिक्कत देखिए कहाँ होता है, अगर हम लिखे इट, तो इट मतलब हुआ खाना, लेकिन ये पहले सिंगुलर नहीं है, यही गड़बड़ होगा, ये पहले प्लुरल है, और जब हम इसमें यस या ई एस लगाते हैं तब इस सिंगुलर बनता है। दिक्कत देखिए कहाँ हुआ, इसमें पहले सिंगुलर था, यस या ई एस लगा तब प्लुरल बना, इसमें पहले प्लुरल था, यस या ई एस लगा तो सिंगुलर बना। डिफरेंस है ये दोनों का, काफ़ी उल्टा पुल्टा है, इसलिए बढ़िया से समझिए। जैसे प्ले, प्ले का मतलब खेलना, कोई पूछेगा प्ले क्या है, आप ये प्ले नहीं जानता, सिंगुलर है कि प्लुरल? प्ले सिंगुलर है, यस कहाँ लगल है, कहेगा एक लपड़। प्ले क्या है, प्लुरल, प्ले में जब यस लगाएंगे तब होगा वो सिंगुलर, कहेगा यही पढ़ता है इंग्लिश, तो यही आपको ध्यान में रखना है। लेकिन नाउन में जैसे बोले पेन तब होगा सिंगुलर, और उसमें लगाएंगे पेन्स तो होगा वो प्लुरल। तो ये आपको समझना है, छोटी छोटी जानकारी को आपको समझते रहना है और ध्यान से देखते रहना है हमारी वीडियो को, ठीक है। चलिए अब तो कुछ समझ में आ, आ गया होगा, प्ले मतलब प्लुरल और प्लेज मतलब सिंगुलर। तो यहाँ से आप समझ गए होंगे कि ये भी प्रेजेंट में है, लेकिन ये क्या हो गया, सिंगुलर। क्या हो गया, सिंगुलर, यानी वी फाइव क्या हो गया, सिंगुलर, और we one क्या हो गया, प्लुरल। We one क्या हो गया, प्लुरल। तो अब ध्यान में रह जाएगा V one plural, V five singular. बोलिए फिर से, V one, V one plural, V five singular, V one plural, V five singular. दो से तीन बार बोलिएगा याद हो जाएगा। अब देखिए ये प्रेजेंट में we to को याद रखिए, ये पास्ट में होता है। We to किस में होता है, पास्ट में। We to को याद रखना है पास्ट में। बाकी आगे पढ़िएगा टेंस तो सब समझ में आने लगेगा। पहला आज बेसिक क्लास है, आपको जो नहीं जानते हैं ना उनके लिए भी है, जो बिल्कुल पढ़ाई को एकदम छोड़ दिए हैं, अगर वो भी देखें देखिएगा तो उनको भी समझ में आएगा। ये हमारा दावा है कि आप अगर दो तीन साल से नहीं भी पढ़ रहे हैं तो भी इस वीडियो को देखकर आपको पुरानी बातों को याद आने लगेगा, ओहो ये तो आसान ही है, बिल्कुल आपको समझ में आएगा। अब देखिए we three, तो ये we three perfect होता है। क्या होता है, परफेक्ट। परफेक्ट क्या होता है, परफेक्ट। जब टेंस में पढ़िएगा तो समझ में आ जाएगा। फिर ये we four, ये we four continuous होता है। क्या होता है, कंटिन्यूअस। फिर से समझ लीजिए, we one present में लेकिन प्लुरल, we five present में लेकिन सिंगुलर, we to past में, we three perfect में। अब परफेक्ट का नियम है कि हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद ही आएगा we three, कभी नहीं ऐसे आएगा we three, जब तक हेल्पिंग वर्ब ना आए जब तक we three नहीं आएगा। उसके बाद ये भी कंटिन्यूअस में भी अगर हेल्पिंग वर्ब आएगा तभी आएगा we four, helping verb के बाद ही आएगा we four, helping verb के बाद आएगा we four. तो इस टोटल जितना हम समझाएं ये हो गया आपको क्या चीज़ में, प्रेजेंट में, पास्ट में, परफेक्ट में, कंटिन्यूअस में, फिर प्रेजेंट का सिंगुलर में। इस टोटल को नोट कर लीजिए। अगर आपको कहीं पर दिक्कत है समझने में तो आप वीडियो को एक बार शुरू से पुनः देख लीजिए, आपको हम बिल्कुल विश्वास दिलाते हैं कि बिल्कुल आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए आज का क्लास को हम यहीं पर छोड़ते हैं। आप लोग से बस थोड़ी सी एक आशा रखते हैं कि आप लोग को जो भी दोस्त होंगे उनको ग्रुप में शेयर कर दीजिए और एक लाइक करते हुए जाइएगा। लाइक करने में कोई कंजूसी नहीं कीजिएगा, कोई पैसा नहीं लगता है, सिर्फ और सिर्फ आप हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए इसे शेयर करते रहिए, है ना, ताकि हम और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो और जानकारी लेकर आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।